नमस्कार। Railway service record में certificate जोड़ने से संबंधित दोस्तों कई सारा क्वेश्चन सबके मन में उठता है, जैसे में एनओसी क्या होता है, ज्वाइनिंग के कितने दिन बाद certificate को आप जोड़ सकते हैं, या फिर उस certificate के साथ जीडीसी फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते। ये दोस्तों बहुत सारा क्वेश्चन है। मैंने दोस्तों अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें service record में qualification kaise update kare, इससे रिलेटेड मैंने वीडियो अपलोड किया था, जिसमें दोस्तों बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया है कि यहाँ पर जिनका नए नए ज्वाइनिंग हुआ है वो लोग दोस्तों कैसे अपना certificate ऐड करवा सकते हैं, उसके लिए दोस्तों एनओसी लेना पड़ेगा या नहीं। और देख लीजिए यहाँ पर बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया, जैसे आईटीआई का सेशन उनका था और उनको कैसे certificate जोड़ना है, ये सब दोस्तों बहुत सारा कमेंट है। यहाँ पर देख लीजिए कि मेरा लास्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम ज्वाइनिंग के बाद हुआ है तो एनओसी के लिए अप्लाई किया था, उसका रिसीविंग है, क्या मैं अपना certificate ऐड कर सकता हूँ। तो ये सब दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो Rs study govt jobs को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, ताकि Railway से संबंधित सारा नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए हम सारे डाउट्स आपके क्लियर कर देते हैं। अभी दोस्तों तत्काल में 2019 का ग्रुप डी का भर्ती यहाँ पर दोस्तों लिया जा रहा है, जिसमें सभी कैंडिडेट ज्वाइन कर रहे हैं। तो दोस्तों ज्वाइनिंग के समय में यहाँ पर ग्रुप डी का जो ज्वाइनिंग होता है वो टेंथ बेसिस पर होता है। तो टेंथ बेसिस पर दोस्तों आपको सभी certificate जो है आप दिए ज़रूर होंगे, लेकिन आपके HRMS ID में दोस्तों आपका टेंथ का ही certificate यहाँ पर जुड़ा हुआ दिखेगा, बाकी certificate जुड़ा हुआ नहीं दिखेगा। तो दोस्तों ऐसे कंडीशन में आप कौन कौन से certificate जोड़ सकते हैं और कैसे जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों टेंथ के बाद सबसे पहले तो ट्वेल्थ आता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, मान लेते हैं कि ये ट्वेल्थ का certificate है। तो ट्वेल्थ का certificate जोड़ने का दोस्तों कंडीशन क्या है यहाँ पर कि सबसे पहले तो आप ये certificate आपको ज्वाइनिंग से पहले का होना चाहिए। ट्वेल्थ का certificate जो होना चाहिए वो दोस्तों ज्वाइनिंग से पहले का होना चाहिए। लेकिन अगर आपने एग्ज़ाम दे दिया है और अगर आपका certificate नहीं आया है और आपने ज्वाइन कर लिया है तो वैसे कंडीशन में दोस्तों आप इस certificate को जोड़ सकते हैं। लेकिन अगर ज्वाइन करने के बाद अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपने ऑफिस से एनओसी लेना आवश्यक है। बिना एनओसी के दोस्तों आप इस फॉर्म को सॉरी इस certificate को ऐड नहीं करवा सकते हैं। अब बहुत सारे दोस्तों सभी कैंडिडेट के मन में एक क्वेश्चन होता होगा कि एनओसी ये क्या है। तो एनओसी का मतलब होता है नो ऑब्जेक्शन certificate, यानी कि आप जो कोर्स कर रहे हैं उससे Railway को कोई आपत्ति नहीं है, इस बात का certificate जो है आपको यहाँ पर Railway इशू करके देगा। ये certificate दोस्तों लगभग आपको छः मंथ में यहाँ पर बन जाता है, जो कि आपके हेडक्वार्टर या सब स्टेशन सॉरी सब डिवीजन से यहाँ पर आपको भेजा जाएगा। ये दोस्तों एनओसी certificate. अब जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो अपना certificate जोड़ने के लिए दोस्तों कंडीशन मैं बता दे रहा हूँ। सबसे पहला कंडीशन तो दोस्तों सभी certificate में एक पहला कंडीशन है कि आपको ज्वाइनिंग से अगर पहले अगर आप कर लिए हैं वो कोर्स कंप्लीट तो आपको वो certificate वैलिड है, उसके लिए कोई एनओसी का यहाँ पर आपको ज़रूरत नहीं है। लेकिन ग्रेजुएशन दोस्तों तीन साल का होता है, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर। अगर दोस्तों आपने फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लिया, सेकेंड ईयर कंप्लीट कर लिया और थर्ड ईयर में आप अगर लास्ट में हैं, आपका एग्जाम होने वाला है और एक मंथ आपका ज्वाइनिंग का बचा हुआ है और एक मंथ एग्जाम का भी बचा हुआ है, तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों आपको एनओसी लेना पड़ेगा, तभी ये certificate वैलिड होगा, वरना आपको फिर से डिस्टेंस से दोस्तों आपको यहाँ पर certificate इशू करवाना पड़ेगा, जो कि आपको फिर से करना पड़ेगा, जिसमें आपका तीन साल जो है दोस्तों पूरा बर्बाद हो जाएगा। ये है दोस्तों आईटीआई का certificate. आईटीआई में क्या होता है कि इसमें दोस्तों आपको सेमेस्टर वाइज जो है यहाँ पर पेपर होता है, first semester, second semester, third semester और फोर्थ सेमेस्टर। लेकिन दोस्तों अभी नए रूल के हिसाब से एनुअली कर लिया गया है, जिसमें दोस्तों आपको फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर होता है। तो इसमें कुछ पेपर जो होते हैं दोस्तों आपको सप्लीमेंट्री पेपर होता है, जिसको आप अगर फेल कर जाते हैं तो फिर से आप दे सकते हैं। तो ऐसे कंडीशन में अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं और ज्वाइनिंग के बाद दोस्तों अगर आप certificate आपको इशू नहीं हो पाता है किसी कारण से, आप किसी एक सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं या दो सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं, तो दोस्तों ऐसे फेल के कंडीशन में जो है आप यहाँ पर आप एनओसी ले लीजिए अपने ऑफिस से, और एनओसी लेने के बाद दोस्तों उस certificate को कंप्लीट करके और फिर HRMS में ऐड करवा लीजिए। ये है दोस्तों HRMS का service record section. Service record section में दोस्तों qualification में यहाँ देख लीजिए कि सीरियल नंबर वाइज, मतलब एक दो तीन चार पाँच, ऐसे में दोस्तों आपको पूरा qualification का डिटेल रहेगा। आप जितना ज़्यादा certificate जोड़ेंगे सबका सीरियल वाइज दिया रहेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये qualification लेवल में यहाँ पर ट्वेल्थ दिया गया है, जिसको इंटरमीडिएट बोलते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आपको फैकल्टी दिया गया है कि साइंस से की है या आर्ट्स से की है, कौन सा साल में पास किए हैं, क्या पास, कितना परसेंटेज से मार्क्स आया है, ये सारे डिटेल्स दोस्तों दिया गया है। और स्टेटस में ऊपर में दिया गया है वेरीफाइड। तो जब आप certificate ऐड करेंगे और जैसे ही दोस्तों आपको यहाँ पर सारे certificate यहाँ पर ऐड दिख जाएंगे और ऊपर में स्टेटस वेरीफाइड दिख जाएगा, तो आप आने वाले GDC, GDCE का जो भी फॉर्म होगा जिस लेवल का रहेगा, जैसे मैं अगर ट्वेल्थ लेवल का रहे या ग्रेजुएशन लेवल का रहे या फिर उससे अधिक Higher Qualification लेवल का रहे, तो आप उस फॉर्म को बड़ी आसानी से भर सकते हैं और उसमें भाग ले सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे आखिरी और सबसे लास्ट जो सबके मन में क्वेश्चन उठता है उसके बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ दोस्तों। जैसे मैं कई सारे कैंडिडेट जो है ट्वेल्थ या फिर आईटीआई या फिर ग्रेजुएशन, ये सारे कोर्स दोस्तों अगर आप एक ही सेशन के बीच में, ट्वेल्थ होता है दो साल का, आईटीआई भी होता है दो साल का, ग्रेजुएशन होता है तीन साल का, इसमें से दोस्तों अगर आपका किसी भी प्रकार का सेशन, ये ट्वेल्थ से तो ग्रेजुएशन मैच नहीं होगा, इसके लिए आप टेंशन फ्री रहिए। तो मैचिंग किसमें किसमें हो सकता है, या तो आईटीआई का ग्रेजुएशन के साथ सेशन मैच हो सकता है, या फिर दोस्तों आईटीआई का ट्वेल्थ के साथ सेशन मैच हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में अगर एक ही सेशन में अगर आप, आप दो सर्टिफिकेट इश्यू करवाए हैं तो दोस्तों जब आप service record में लगाएंगे तो किसी एक सर्टिफिकेट को लगाएंगे। अगर ट्वेल्थ का लगा रहे हैं तो आईटीआई का यहाँ पर आप नहीं लगाएंगे, अगर आप आईटीआई का लगा रहे हैं तो यहाँ पर ग्रेजुएशन का नहीं लगाएंगे। ऐसे दोस्तों करके अगर आप ग्रेजुएशन का लगा रहे हैं तो आईटीआई का नहीं लगाएंगे, अगर आप आईटीआई का लगा रहे हैं तो ट्वेल्थ का नहीं लगाएंगे। ये दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, ये ध्यान इसलिए दीजिएगा कि अगर आपने एक ही साथ दोनों सर्टिफिकेट दे दिए तो सबसे पहले तो आपको रिमूव फ्रॉम सर्विस मिलेगा, इसलिए क्योंकि आप धोखाधड़ी किए हैं सर्टिफिकेट के साथ। ये दोस्तों आपको मिलना तय है। चार्जशीट मिलेगा आपको, उसमें रिमूव फ्रॉम सर्विस मिल जाएगा और आपका सर्टिफिकेट जितना भी है दोस्तों आपको अनवैलिड हो जाएगा। ये सारे सर्टिफिकेट, ये दोस्तों आप ध्यान जरूर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों हमारे channel RS study government job को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों अगर किसी भी प्रकार का अगर आपको डाउट हो तो कमेंट तो ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार का परेशानी हो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं उसका जितना संभव हो सके उतना सटीक जवाब देने का कोशिश करूंगा। और दोस्तों अपने सभी सर्विस स्टाफ को जो है दोस्तों आप उनको शेयर कीजिए ताकि उनको भी होने वाली परेशानी से उनका समाधान हो जाए और उनको आने वाले GDCE भर्ती में दोस्तों आप उनको फ़ायदा मिले। धन्यवाद।